है गाई विल्कम बैक टू माई चैनल अरजीत देक्सप्लोडा कैसे हैं आप लोग अशागार्तों आप लोग बहुत आच्छे होंगे मैं इस बक्त खड़ा हूँ नुवारा एलिया पे सिता माता टेंपल पे नुवारा एलिया के सिता माता टेंपल जिसे अशोक वाटिका भी सिता माता टेंपल यह देखिए यह सिता माता टेंपल अंदर फोटोग्राफी विडियोग्राफी नॉट तो इसलिए मैं अंदर जा के फोटोग्राफी और विडियोग्राफी नहीं किया हूँ बाकि जो में जगा था जहांपर हनुमान जी ने सिता माता को अंगुटे दिय गरनें और और जए टेम्पिल्री रहे हैं कि कापचेर है यह इसरे पड़नो दियूर्फ प्लेस यह नियुक्रादभ holiday बना पिंट्सेटा नेसी तो में पोर्टी में ईयुकने हैं युक्राना भूर्टेशा नियुकंत नुवारा एलेया पर आईएगा तो एक बार जरूर ये टेम्पल को पिजिक पीजिए बहार सी ये इत्का ऐसा है यह पर लिखा गया है नो फोटोग्राफी पिलिस तो अंदर मैं जाके फोटोग्राफी तो नहीं करने वाला कि यह देखिये हणुमान जी की पैरों के निशन और यही वा जगाई यह वह पवित्र जगाई जहां पे हनुमान जी ने सितामाता से मुलकात किया था रांट जी के कहने पर और उनको वह अंगूठी भी दिया था यह आशोबभाजा यह पूरा आशोबभाजाटिका है सामने यह मंदिर है और पीछे यह अशोग भटिका था जो एंशियंट टाइम के वह जगह जहां पर रावन जी ने सिता माता को रखा था और यहां ही पर हनुमान जी ने सिता माता से मुनाकात किया था यह वह पवित्र जगह यहां पर और अनुमान जी परहो के निशान भी आप देख सकते हैं कि इसको मानते इसको ही पूजा करते हैं लोग यह पर आते हैंक पर ऐगए और और इसको पर पूजा करते आएं सामने ओंब आइएं जुम मंदिर है जो यहां पर फोटोगरफी और अलाउड नहीं है वह तो दोस्तों यह है Gregory Lake यह है देखिए यह मेनरास्ट रोड है और यह है Gregory Lake ग्रेगोडी लेक एक ब्यूटिफुल प्लेस है जहां पर आप शाम के बगद आ सकते हैं और एक अच्छा टाइम गुजर सकते हैं ग्रेगोडी लेक पर बहुत सुंदर है यह देखिए पाहरों कि चाइस पुरादिक पाहार पे गिरे हुए है पाहर से और बीच में यह लेक है अब भूब बहुत सुंदर दिखता है आप शाम के बगत आई है और इसमें यहां पे फुरा बगत ही ताइए आ अपको अच्छा लेगा मैं आप यहां पर बोटिंग भी कर सकते हैं इसके लिए आपको अलग से चर्जिस पे करना पड़ेगा और यह लेक पे इंटर करने की फीज भी है यह जैसे कि हम लोग के लिए जो आउटसाइड सिमामे जो स्रिलंकन नहीं है उन लोग के लिए 500 रूपीस स्रिलंकन रूपीस पे करना पड़ता है तो यह लगभग 125 रूपिया इंडियान रूपीस हुआ तो लुके दा व्यू है व्यू देखिए है क्या शांदार द्रिश्च है नुवारेलिया पी तो देखने के लिए लोग आते है नुवारेलिया के यह बहत सिंदर पहार और यहां पी यह ग्रोड आपको लगए कि आप बिटिश कोलोनी पर है लाइक इंग्लाइंड और यूसलेंड हो गया ऐसे कई जगह है यह आयलेंड हो गया ऐसे किसी जगह पर पहुच गया है और यह लेक की लंबाई अराउंड 2-3 किलोमेटर है इस चोड़ा तो नहीं है यह लेक उतना ज़ता बट केंडी लेक जैसे बहुत चोड़ा था यह लेक उतना चोड़ा तो नहीं है बट यह लेक बहुत बड़ा है मतलब 2-3 किलोमेटर लंबा लेक समयजी और यह आपको सीधा दिख रहा है यह गॉल्फ कोट्स है दोस्तों अंग्रेजों की गॉल्फ कोट्स बनाया गया है और बहुत ही मज़ेदार अपने हिसाब से यह लेक ने बनाया था यह जगा को गॉल्फ कोर्स है यहां पे रेस कोर्स भी है और सब है लेकि नजदीक से दिखाते हुए यहीं से जब आप अराम से घूश सकता है बता नहीं वहां पे किस बात के 500 LKR रिक्के चार्च कर रहा है यहां से आप अराम से घूश सकता है अगर आप लेक के नजदीक रहना चाते है तो ऐसे महेंगे गेस्थाउस पर रह सकते है और या तो ऐसे वैन पर भी रह सकते है यह वैन ऐसे ही इसलिए किया गया हुगा तो यह लेक के बिल्कुल आपोसिट है आप चाहे तो आपका अगर बजट अच्छा खसा है तो आप यह नज़ारे देखना चाता है सुबह सुबह उठके तो आप अराम से यहां पर रह सकते हैं सब कुछ डिपेंड करता है आप क्या फोट कर सकते हैं और क्या नहीं है बिल्कुल नजदीक है